हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताना चाह रहा हूँ कि कैसे आप अपने Poco X6 Pro Android mobile phone में आप अपने मोबाइल फ़ोन की डिलीट हो चुकी फोटो या वीडियो को अपना रिकवर कैसे कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूं, तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, आप अपने मोबाइल फ़ोन की डिलीट हो चुकी फोटो या वीडियो को अपना दो तरीकों से रिकवर कर सकते हैं। पहला तरीका ये होता है कि आप अपने मोबाइल फ़ोन की सेटिंग के जरिए आप जो है डिलीट हो चुकी फोटो या वीडियो को रिकवर कर सकते हैं, और दूसरा तरीका ये होता है कि आप अपने मोबाइल फ़ोन में किसी भी थर्ड पार्टी एप्लीकेशन का यूज़ करके आप जो है डिलीट हो चुकी फोटो को रिकवर कर सकते हैं। लेकिन आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि कैसे आप अपने मोबाइल फोन की सेटिंग के जरिए आप जो है डिलीट हो चुकी फोटो या वीडियो को रिकवर कर पाएंगे। तो चलिए पहले तो वीडियो को आगे बढ़ाते हैं। देखिए दोस्तों, सबसे पहले तो यहाँ पर मैं अपने मोबाइल फोन की गैलरी को ओपन कर लेता हूँ। ठीक है, फोन की गैलरी में आप मेरे पास एक ये फोटो है, इस फोटो को आप ध्यान से देखिए। इस फोटो को पहले मैं बड़ा करके दिखा देता हूँ। इस फोटो को पहले मैं डिलीट करूंगा, इसके बाद मैं आपको इस फोटो को रिकवर करके दिखाता हूँ। ठीक है, तो इस फोटो को देखिए, मैं इस तरीके से यहाँ से जो है इसे डिलीट कर देता हूँ। ये मैंने अलाउ कर दिया तो ये फोटो यहाँ से डिलीट हो चुका है। अब देखिए, इस डिलीट हो चुकी फोटो को रिकवर करने के लिए करना क्या है। देखिए, आपके फोन की जो गैलरी होती है ना, इसमें आपको नीचे तीसरे नंबर पे लाइब्रेरी का ऑप्शन होता है, लाइब्रेरी पे टैप करना है। आपका इस तरीके से लाइब्रेरी का पेज आएगा। इसमें देखिए ऊपर की साइड चौथे नंबर पे बीन का ऑप्शन है, बीन पे आपको टैप करना है। ठीक है, आपका ये पेज आता है बीन का। बीन का पेज एक तरीके से ना डिलीट वाला पेज होता है। आप अपने फोन की गैलरी में जितने भी फोटो वीडियो आप डिलीट करते हैं ना, सारी की सारी इस पेज पे जमा हो जाती है। आप देख सकते हैं जो फोटो मैंने डिलीट किया था वो भी यहाँ पे आ चुका है। ठीक है, अब देखिए इसे रिकवर करने के लिए करना क्या है, आपको इस फोटो को उंगली से दबा के रखना है, एक राइट टिक लग जाएगा। इसके बाद नीचे आपको रीस्टोर का ये ऑप्शन टैप करना है। आपका जो ये एक पेज आएगा ना, इसमें अलाउ करना है। आपका ये फोटो रिकवर हो जाएगा, आपकी फोन की गैलरी में वापस चला जाएगा। हम यहाँ पे एक बार चेक कर लेते हैं हमारा फोटो रिकवर हुआ है कि नहीं हुआ है। ठीक है, तो हम यहाँ पे एक बार चेक करते हैं। देखिए हमारा ये फोटो जो है ना रिकवर हो चुका है और अपनी ठीक जगह पे वापस आ चुका है जहां से मैंने डिलीट किया था। ठीक है, तो इस तरीके से आप जो है डिलीट हो चुकी फोटो या वीडियो को रिकवर कर सकते हैं। लेकिन इसमें भी एक लिमिट होती है कि आप फोटो या वीडियो को डिलीट करने के बाद ना आप उसे कितने दिन में रिकवर कर सकते हैं, लिमिट होती है। लिमिट मैं आपको समझाता हूँ क्या होती है। देखिए लिमिट को समझने के लिए आपको जो है ना, आपको जो है बीन वाले पेज में वापस जाना है। बीन वाले पेज में देखिए यहाँ पे नीचे की साइड ना दो जगह पे लिमिट लिखी हुई है। दूसरी लाइन में लिखा हुआ है सिक्सटी डेज, यानी कि साठ दिनों के अंदर आप जो है डिलीट हो चुकी फोटो या वीडियो को यहाँ से रिकवर कर सकते हैं। और यहाँ पे देखिए तीसरी लाइन में लिखा हुआ है थर्टी डेज, यानी कि तीस दिनों के अंदर भी आप जो है डिलीट हो चुकी फोटो या वीडियो को यहाँ से रिकवर कर सकते हैं। लेकिन ये साठ दिन की लिमिट और तीस दिन की लिमिट दोनों अलग अलग तरीके से काम करती है। मैं आपको समझाता हूँ कैसे। ठीक है, देखिए इसके लिए आपको है ना बैक पेज पे जाना है। बैक पेज पे जाएंगे तो राइट साइड के टॉप पर ये प्रोफाइल पिक्चर होती है, इस प्रोफाइल पिक्चर पे आपको टैप करना है तो आपका ये पेज आता है। इसमें देखिए बैकअप की सेटिंग है, तो ये बैकअप इस ऑफ लिखा हुआ है क्योंकि मैंने इस ऐप की बैकअप सेटिंग को यहाँ पे पहले से बंद कर रखा है। अगर आप ये नीचे टर्न ऑन बैकअप का ऑप्शन देख रहे हैं ना, ऑन का बटन टैप करके अगर आप ये बैकअप सेटिंग चालू कर देते हैं ना, तो चालू करने के बाद अगर आप कोई भी फोटो डिलीट करेंगे ना, तो वो फोटो आपकी इस बीन वाले पेज में साठ दिनों तक पड़ी रहेगी। साठ दिनों के अंदर आप उसे रिकवर कर सकते हैं। साठ दिन में रिकवर नहीं किया तो साठ दिन बाद जो है ऑटोमेटिक परमानेंट यहाँ से भी यहाँ से भी वो फोटो जो है ना डिलीट हो जाएगी अगर साठ दिन में रिकवर नहीं किया तो। ठीक है, तो साठ दिन की लिमिट समझ में आ गई। अब देखिए अगर आप जो है ना ये जो बैकअप सेटिंग होती है ना, इस बैकअप सेटिंग को अगर आप बंद कर देते हैं, बंद करने के बाद अगर आप कोई भी फोटो डिलीट करेंगे ना, तो वो फोटो आपकी इस बीन वाले पेज में जो है तीस दिनों के बाद, तीस, तीस दिनों के, तीस दिनों तक पड़ी रहेगी। तीस दिनों के अंदर आप उसे जो है रिकवर कर सकते हैं। तीस दिन में रिकवर नहीं किया तो तीस दिन बाद जो ऑटोमेटिक परमानेंट यहाँ से भी डिलीट हो जाएगी, ठीक है। तो देखिए आपको समझ में आ गई ये, अ, साठ दिन की लिमिट और तीस दिन की लिमिट। तो दोस्तों इस तरीके से आप जो है डिलीट हो चुकी फोटो या वीडियो को रिकवर कर सकते हैं, ठीक है।